हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे computer science degree के बारे में, वो भी एक इंडिया के बहुत ही अच्छे कॉलेज BITS Pilani से। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, computer science का नाम सुनते ही सबसे पहले लगता है कि उसमें बहुत सारा पैसा ही पैसा होगा, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, ऊबर यहाँ वहाँ काम करेंगे। और बात सच भी है, अच्छा पैकेज लगता है बाकी सब ब्रांचेस से रिलेटिवली। और आजकल तो बच्चे computer science इसमें लेते हैं कि बहुत सारा पैसा होगा, और कुछ होते हैं जो कि जिनको इंटरेस्ट भी होता है। चलिए आगे देखते हैं कि कौन-कौन से कैंपसेस बिट्स के ऑफर करते हैं, कौन-कौन से ब्रांचेस। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, बिट्स के चार कैंपसेस हैं, पिलानी, गोवा, हैदराबाद और दुबई। ठीक है, इसमें यहाँ पे computer science है और ये computer science चारों कैंपसेस में अवेलेबल है। आप बहुत सारे ब्रांचेस ऐसे देख रहे होंगे जो कि अवेलेबल नहीं है, जैसे सिविल हो गया, यहाँ गोवा में अवेलेबल नहीं है, ऐसी बहुत सारे अलग अलग है। तो इस वीडियो में हम computer science के बारे में फोकस करेंगे। सो computer science चारों जगह फेमस फेमस है, इसीलिए चारों जगह अवेलेबल है। तो चलिए अब कट ऑफ थोड़ा देख लेते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं, BITS Pilani के किसी भी कॉलेज को ज्वाइन करने के लिए आ, मैं कहना चाहता हूँ इंडिया के जो कॉलेजेस हैं, गोवा, हैदराबाद और पिलानी, उनको ज्वाइन करने के लिए आपको BITSAT एग्ज़ाम देना पड़ता है। और ये एग्ज़ाम हर हर ईयर होता है, इस साल भी आप दे रहे होंगे। तो जैसा कि लास्ट ईयर था 2019 में, उसमें अगर पिलानी कैंपस में अगर computer science चाहिए था तो कट ऑफ था 383, गोवा में अगर चाहिए था तो 352 और हैदराबाद में अगर चाहिए था तो 342। अब देख रहे होंगे कि कैसे कट ऑफ्स इंक्रीज होते जा रहे हैं हर साल, three twenty, three twenty nine से लेके 342 हैदराबाद कैंपस। पिलानी कैंपस का लगभग लगभग वही है, 375 से 383, ज़्यादा इंक्रीज नहीं हुआ है। बट हैदराबाद कैंपस का आप देख सकते हैं कि 329 से सीधा 342 हो गया है। वैसे ही गोवा का भी है 339, 351, 358, फिर कम हुआ, फिर 347, फिर अभी 352 के आसपास। तो ये अभी के कट ऑफ्स हैं। तो इस रेंज में आपको लाने पड़ेंगे मार्क्स, तब जाके आपको computer science मिलेगा। ये जो computer science मिलेगा आपको, ये 4 इयर्स का होगा। BE degree, bachelor of engineering, ये बीटेक जैसा ही होता है, वही होता है बेसिकली, बस नाम थोड़ा चेंज होता है। आ, ये हो गया computer science. लेकिन एक बिट्स डुअल डिग्री भी ऑफर करता है, उसके बारे में मैं आपको दूसरे वीडियो में बताऊंगा। ड्यूअल डिग्री से क्या होता है ना कि अगर आपके पास उतने मार्क्स नहीं है, मान लीजिए 450 में आपके मार्क्स हैं टू नाइन्टी के आसपास, ठीक है, और आपको computer science ही चाहिए था, तो आप देख सकते हो कि कट ऑफ्स ऐसे हैं, यहाँ पे computer science कहीं मिल नहीं रहा है। तो इसमें बिट्स ऑफर करता है आपको एक ड्यूअल डिग्री लेने के लिए, ठीक है। ड्यूअल डिग्री लेकर आप आ, क्या कर सकते हो कि एक आ, मतलब कोर्स ले सकते हो, एग्जांपल केमिस्ट्री ले सकते हो, ठीक है। ये एमएससी कोर्स होता है, ये एमएससी होता है, एमएससी केमिस्ट्री ले लिया, उसके साथ आपको एक बीटेक डिग्री मिलेगी। लेकिन ये जो बीटेक डिग्री मिलती है वो कैसे मिलती है, वो आपको जब फर्स्ट ईयर में आपके जो सीजीपीए होंगे उसके बेसिस पे आपको computer science या जो भी सिंगल बीटेक डिग्री मिलेगी। इलेक्ट्रिकल हो गया, ईसीई हो गया, मैकेनिकल, केमिकल, जो जैसे भी आपका सीजीपीए होगा उसके बेसिस पे मिलता है। तो ये एक स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही अच्छा मतलब रहता है अपॉर्चुनिटी, जिससे कि वो मतलब BITSAT में अगर अच्छा स्कोर नहीं कर पाए फिर भी वो computer science ले पाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो ये रहा course structure. ये course structure है चार साल का, आपको क्या क्या पढ़ना है अगर आप computer science फोर इयर्स वाला लेते हैं तो। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, ये रहा फर्स्ट ईयर, यहाँ पे ये रहा फर्स्ट ईयर, ठीक है। तो फर्स्ट ईयर में ये फर्स्ट सेमेस्टर है, और फर्स्ट सेमेस्टर में और सेकेंड सेमेस्टर में फर्स्ट ईयर के सारे कोर्सेज कॉमन होते हैं सभी ब्रांचेस के, चाहे वो मैकेनिकल का हो, चाहे केमिकल का हो, चाहे ईसी का हो, इलेक्ट्रिकल का हो, computer science का हो, सबके लिए कोर्सेज सेम रहते हैं। तो यहाँ पे भी ये जो ये कोर्सेज हैं और ये जो कोर्सेज हैं, ये सभी बच्चे फर्स्ट ईयर में सब सभी मिल के पढ़ेंगे, ठीक है। और ये जो आप देख रहे हैं यू, ये यूनिट्स होता है, ये इस मतलब ये बेसिकली वेटेज होता है कि मतलब कितना वेटेज का है। जैसे बायो लैब का वन है वेटेज, ऐसे ही केमिस्ट्री लैब का वन है, लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पे कंप्यूटर प्रोग्रामिंग का, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग का यहाँ पे फोर है। मतलब कि ये आपका बेसिकली सीजीए में कितना, सीजीपीए में कितना कंट्रीब्यूट करेगा उस उसके लिए है ये। आ, मैं बेसिकली थोड़ा सा समझा देता हूँ। जैसे कि मान लीजिए आपका कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में ये जो सब्जेक्ट है, इसमें आपका आ, मैं बता रहा हूँ, जैसे आ, कैसे बोलूँ, ए लगा, ठीक है, ए लगेगा तो ए का मतलब होता है टेन, मल्टीप्लाई होता है, तो टेन इंटू फोर करेंगे, टेन इंटू फोर करेंगे तो ये फोर्टी हो गया। ये बेसिकली एक पॉइंट्स होता है जिस जिससे कि हम लोग सीजीपी निकालते हैं। अगर आपका ए माइनस लगता है किसी भी सब्जेक्ट में तो उसका मतलब होता है नाइन, और नाइन इंटू फिर वो जो यूनिट्स होते हैं वो मल्टीप्लाई हो जाते हैं, तो नाइन इंटू फोर हो जाएगा, ये हो गया थर्टी सिक्स। इससे बाद में हम सीजीपी निकाल सकते हैं, ये अगली वीडियो में बताऊंगा कैसे होता है। तो ये जैसा कि आपने देखा फर्स्ट और सेकेंड सेमेस्टर पहले ईयर का, इसलिए ये सब कोर्सेस होते हैं। अब सेकेंड ईयर में सभी ब्रांचेस के अलग अलग हो जाते हैं, जैसे कि computer science वालों का जो computer science से रिलेटेड वो आ जाता है, मैकेनिकल वालों का मैकेनिकल, केमिकल वालों का केमिकल, ऐसे हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे भी देख सकते हैं आप कि मैथ्स पढ़ना पड़ता है लगभग जो computer science लेते हैं उन बच्चों को, और बाकी सब ये जो है ये सीएस के कोर्सेस हैं उनके, ठीक है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं ह्यूमैनिटीज़ इलेक्टिव्स लिखा हुआ है, ठीक है। इलेक्टिव्स का मतलब होता है कि आपको अपने सब्जेक्ट चूज़ करने होंगे, थ्री यूनिट्स का एक कोर्स आपको चूज़ करना पड़ेगा। बहुत सारा आपको लिस्ट दे दिया जाएगा ह्यूमैनिटीज़ का। एग्जाम्पल के लिए पब्लिक पब्लिक स्पीकिंग, हिस्ट्री, महाभारत और भी बहुत सारे कोर्सेज होंगे, उनमें से आपको चूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। और वो आप खुद से चूज़ कर सकते हैं और अपना मतलब इसमें सीजीपीए में कंट्रीब्यूट हो जाएगा वो मार्क्स। ऐसा यहाँ पे थर्ड ईयर होगा। अब तीन तरह के इलेक्टिव्स होते हैं, ठीक है। एक होता है ह्यूमैनिटीज़ जो कि आपने देखा, एक होता है डिसिप्लिन। डिसिप्लिन मतलब कि जैसे आपका computer science ब्रांच है तो आपको जो चूज़ करने होंगे सब्जेक्ट वो computer science से ही चूज़ करने होंगे। आपको मैकेनिकल है तो आपको मैकेनिकल से ही चूज़ करना होगा, उसको डिसिप्लिन बोलते हैं। और ओपन मतलब होता है कि आप किसी भी ब्रांच का चूज़ कर सकते हैं सब्जेक्ट, एक कोर्स मतलब बेसिकली, ठीक है। तो अब ये रहा सेकेंड सेमेस्टर सेकेंड ईयर का। यहाँ पे इकोनॉमिक्स का एक कोर्स होगा और डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिदम्स, यहाँ पे फिर से एक ह्यूमैनिटीज़ का इलेक्टिव चूज़ करना होगा, और इस तरीके से बाकी सब सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है। और यहाँ पे आते हैं, ये समर है सेकेंड ईयर का। जब समर आएगा ना, समर टर्म, तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा प्रैक्टिस स्कूल के लिए। बेसिकली सबके लिए कंपलसरी होता है, बट बाद में मतलब चेंज भी कर सकते हैं बच्चे से।
तो इसमें क्या होता है, ये बेसिकली एक इंटर्नशिप टाइप का है, जो कि बिट्स ऑफिशियली भेजता है अपनी तरफ से। तो आपकी जो सी जी पी रहेगी उसके बेसिस पे आप अलग अलग कंपनीज चूज़ कर सकते हैं कि आपको किस कंपनी में जाना है इंटर्नशिप करने और किस बेसिस पे, मतलब लाइक वेब डेवलपमेंट या कोई भी स्किल हो या जिसमें भी आपको जाना चाहते हो, अगर आपकी सी जी पी अच्छी है तो आप जा सकते हैं। इस तरीके से प्रैक्टिस स्कूल होता है, ठीक है। अब आते हैं ये थर्ड ईयर में। थर्ड ईयर में क्या है, सेम है, जैसे कि यहाँ पे ओपन इलेक्टिव्स जो कि मैं बोल रहा था, तीन इलेक्टिव्स होते हैं। अब यहाँ पे ओपन इलेक्टिव्स हैं, यहाँ पे आप किसी भी ब्रांच का, मतलब जैसे आपको मैकेनिकल का ऑटोमेशन पसंद है, आप computer science के स्टूडेंट हो तो लेकिन आप ले सकते हैं वहाँ के उसके थ्री टू सिक्स। जैसे कि एक सब, एक मान लीजिए आपने मैकेनिकल का एक कोर्स लिया जिसका टू है और फोर है, तो आप वो दोनों ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप ओपन इलेक्टिव्स वैसे ले सकते हैं, बाकी ये सब जो कंपलसरी होते हैं वो आपको करने पड़ेंगे आपके ब्रांच वाले, और ओपन भी कर सकते हैं। फिर आप जाएंगे थर्ड ईयर के सेकेंड सेमेस्टर में, तो फिर से आपको ओपन इलेक्टिव्स मिलेगा या फिर ह्यूमैनिटीज़ इलेक्टिव्स मिलेगा, और बाकी आपके कोर्स के भी सब्जेक्ट्स रहेंगे, ठीक है। और जब आप फोर्थ ईयर में जाएंगे तो बेसिकली उसमें सिर्फ और सिर्फ इलेक्टिव्स करने होते हैं, तो ओपन इलेक्टिव्स कर सकते हैं और डिसिप्लिन इलेक्टिव्स कर सकते हैं। डिसिप्लिन इलेक्टिव्स मतलब वही कि आपको computer science से रिलेटेड करना है, या फिर आप अगर मैकेनिकल में होते तो आपको मैकेनिकल से ही रिलेटेड करना पड़ेगा, ऑप्शन चूज़ करने पड़ेंगे। और ओपन मतलब कि वही ओपन मतलब कि जैसे किसी भी ब्रांच का, जैसे कि मैंने बताया आपको। फिर यहाँ पे एक और बार हम लोगों को प्रैक्टिस स्कूल भेजा जाता है सेकेंड टाइम, या फिर आप चूज़ कर सकते हैं थेसिस। जिनको प्रैक्टिस स्कूल नहीं जाना है वो थेसिस चूज़ कर सकते हैं। थेसिस मतलब बेसिकली रिसर्च टाइप का होता है, वो कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। और बस ऐसे ही करते करते यहाँ पे लिखा हुआ है कि डिसिप्लिन में कोर कितने ले सकते हैं, आपको कितने यूनिट्स लेने हैं और इलेक्टिव्स के कितने यूनिट्स लेने हैं और कितने कोर्सेस लेने हैं, ये सब ऐसे करके आप ग्रेजुएट हो सकते हैं। तो चलिए अब पैकेजेस के बारे में बात करते हैं जिसका आप लोग इंतज़ार कर रहे थे। तो जैसा कि आप सब देख सकते हैं कि 2016 और 17 में बिट्स का जो एवरेज पैकेज था वो 18 लैक्स पर एनम था computer science डिपार्टमेंट के लिए। और ये जो है ये गोवा कैंपस का मैं बता रहा हूँ, बाकी कैंपसेस का मेरे पास अभी डेटा नहीं है क्योंकि मैं गोवा का स्टूडेंट हूँ इसीलिए। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 18 lakh per annum average package था 2016-17 computer science डिपार्टमेंट का। फिर वो बढ़ के 20 के आसपास चला गया 2017-18 में, अब 18-19 में 23 लैक्स पर एनम, ऐसे ही वो बढ़ते जा रहा है, इंक्रीज होते जा रहा है। सो लाइक अच्छा मतलब पैकेज है यहाँ का, इसीलिए तो इस BITS Pilani को हम लोग इससे आई I T से कंपेयर करते हैं। सो, जैसा कि पैकेज देता है वैसे ही बिट्स का फीस भी थोड़ा हाई है, बट उसके लिए भी स्कॉलरशिप्स और अलग अलग लोन्स मिलते हैं। सो, आपको अगर उस बारे में भी देखना है तो एक और मेरी वीडियो है फ़ीस के बारे में और स्कॉलरशिप के बारे में, आप वो देख सकते हैं। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको ये पसंद आए तो आगे के और भी ब्रांचेस के बारे में बात करूँगा। तो तब तक के लिए thank you very much. Please like and subscribe अगर आपको पसंद आया हो तो। Thank you very much.